ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेईस अप्रेल शनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन तोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बाहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाव प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामगाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पहिणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ज्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़माने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार म आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिन्दिकी पूरी तरह से जिएंगे जया दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जया दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जया दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोईकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होनी की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कर इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बना हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ साथ कार्य व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सक प्लिए और रहे हैं। आप किस्वाइब आपकी लिए आज कुछ परिसानियां उत्तर्पն कर सकता है। बच्चों पर ज़्यदा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानियां खड़ी कर सकता है। इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं, पिता का सम्मान करें, कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं, थोड़ा साफधान रहें। दोस्तो साती सात आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें, अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है। थोड़ा साफधान रहें। आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें। तो कि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है। दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवश्य केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें। आपके गुप्त योजनाओं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी। ज्यादोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है। दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें। पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फाइदा होगा। ज्यादोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी। कार्रे आज आपके लिए सबी आसानी से सफल होंगे। कारोबार विश्टार की आज आप योजनाय बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी। दोस्तो साथी साथ आपको पेसे के लेने दिन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी। प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा। साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है। दोनों ही तरह के पेढ़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे। आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है। दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव जी को एक नीला फूल अरपित करें। और साती सात भगवान शनिदेव के मंतर ओम शन शनेश्चराए नमाहां। मंतर का बहुती सच्यमन से बहुती स्रदभाव से 108 बार जाप अवश्य करें। और साती सात अपनी मनों काम नए मांगें। जा दोस्तो ऐसा करने मातर शेही। भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे। समस्त परेशन युकांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलो की प्राप्ति होंगे। भगवान शनिदेव के अशिरवाद से बहुती आसानी से बनते चले जाएंगे। दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद